हेलो फ्रेंड्स, आएम मेशना, आज हम बनाएंगे फ्लावर पॉट, सबसे पहले कार्डबॉड ले, इसे पॉट के डिजाइन के चार पार्ट में कट कर ले, फिर इसे पेपर टेप से जॉइन करें, इससे ये पॉट बन जाएगा इसके बाद एक बावल में फेविकॉल ले, इसमें थोड़ा पानी एड़ करें, फेपर के छुड़ी-छुड़ी तुकड़े कट करें, और इसे फेविकॉल में डिप करें, और पॉट पर पेस्ट करते जाए, इसे थोड़ा सुकने दे इसके बाद हमें पॉट को हाट करने के लिए इस पर वाइट सिमेंट लगाना लें, इसके लिए वाइट सिमेंट ले, इसमें फेविकॉल एड़ करें, और थोड़ा पानी एड़ करें, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें, इसके बाद वाइट सिमेंट का पेस्ट ब्रश क की हेल्प से पॉट पर लगाएं इसी तरह हमें पॉट की बॉटम भी रेडि करने हैं पेस्ट लग जाने के बाद इसे 3-4 अवर्स सुखने के लिए छोड़ दे पॉट और बॉटम सुखने के बाद इसे जॉइंट कर लिए अब हमें पॉट को डेकॉरिट करना है इसके लिए आप अपने पसंद के अनुसार करें करें मैं यहां गोल्डन कलर का यूज कर रही हूं कलर हो जाने के बाद इसे लेज से डेकुरिट करें करें लेजर से भीट़ के अरे में केव़ा, भीन करें तेक का तेक ही तेक हो जाए एगिट कि भीस कि कि अव़े कीपश deliver जा है झाल झाल इसके बाद इस पर पेंटिंग करें पेंटिंग के लिए पेंटिंग कलर का यूज़ करें पेंटिंग हो जाने के बाद इस पर मोती लगा कर और डेकुरेट करें यह हो गया है हमारा फ्लावर पॉट रेड़ी इसमें फ्लावर्स रखकर अपने लिविंग रूम को और भी ज्यादा डेक्रिटीव बनाएं सो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको आज का वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब टू मैं चैनल थैंक यू फ्रेंड्स करेंड्स